Hello friends,
Hello friends, welcome back to another video. अब हम रिएक्शन करने वाले हैं, आज की video है Jewish holy book Talmud.
unknown fact about
देखिए तालमुद बुक का नाम है और ये पहली बार मैंने ऐसा सुना है कि जो यहूदियों की होली बुक है वो कुरान नहीं है, क्योंकि मुझे ऐसा लगता था कि वो भी एक तरीके की मुस्लिम कम्युनिटी से ही है और मुस्लिम्स है तो यहूदी यहूदी लोग हैं, लेकिन वो इस्लाम मुस्लिम कम्युनिटी से ही बिलोंग करते हैं। I think जो मुझे पता है, अगर मैं कुछ गलत कह रहा हूँ तो आप लोग जरूर कमेंट में लिख सकते हो। लेकिन उनकी जो होली बुक है वो अलग है, तालमुद, वो कुरान नहीं है, ये आज मुझे पहली बार पता चला है। लेकिन अननोन फैक्ट्स क्या है उस बुक के, जो यहूदियों की इस्लामिक बुक है उसके अननोन फैक्ट्स क्या है, ये हम इस वीडियो के अंदर जरूर देखेंगे।
दे, जरूर देखना
फिलहाल वीडियो को स्टार्ट करते हैं हम, एंड तक देखना, लाइक करना, share करना और चैनल को
और वीडियो कंप्लीट देखना फ्रेंड्स। मिलते
और चैनल
subscribe के बिना
हैं वीडियो देखने के बाद आप
को मत जाना।
मत जाना। फिलहाल हम वीडियो से स्टार्ट करते हैं।
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है हसीब शफकत और आप देख रहे हैं Hasi TV.
वालेकुम सलाम ब्रदर।
Hasi TV की वीडियो।
Hasi TV बहुत प्यारी वीडियो है इनकी।
What is Talmud, okay part one, इनका पार्ट टू भी करेंगे हम, ये पार्ट वन है वैसे वीडियो का।
यूं तो अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम पर तौरात नाज़िल फरमाई थी, मगर आज के यहूदी हज़रात तौरात से ज़्यादा तलमूद पढ़ते नज़र आते हैं।
तलमूद
ये ख़ुद को अहले किताब यानी तौरात रखने वाला कहते हैं, जो कि अल्लाह का कलाम है, मगर सच्चाई ये है कि इनके पास दरअसल दो किताबें हैं। एक तो तौरात जिसे वो अल्लाह की दी हुई किताब मानते हैं और दूसरी है तलमूद। ये तलमूद ख़ुद इंसानों की यानी यहूदी उलमा की लिखी हुई है, जिसे हम इनकी हदीस तो नहीं कह सकते, मगर तलमूद सबसे ज़्यादा यहूदियों के दरमियान इस वक्त पढ़ी जाने वाली किताब है। और तौरात में जहाँ पर अल्लाह के अहकामात, हिदायात और रसूमात मौजूद हैं, तो तलमूद के अंदर तौरात का एक हिस्सा तो ज़रूर मौजूद है, मगर सबसे ज़्यादा हिस्सा मज़हबी हज़रात के ख़यालात, इनकी गौर फ़िक्र और इनकी डिबेटों का ख़ुलासा है, जो हुकूमत करने के तरीके, सोसाइटी पर कंट्रोल, मजहबी रसूमात, ख़ानदानों के अंदर और इनके दरमियान ताल्लुकात, मईशत, तालीम व तरबियत, ज़राअत करने के तरीके और दीगर तमाम मामलात के मुतल्लिक मालूमात मौजूद हैं। ये सिर्फ़ एक ज़माने के नहीं बल्कि हर ज़माने में होने वाले डिबेट, रिसर्च, ख़यालात और हिदायात का मजमुआ है, क्योंकि इसके अंदर मेडिसन, एस्ट्रोनॉमी, जादूगरी, सेक्स, हंसी मजाक और ज़िंदगी के तमाम शोबों के मुतल्लिक मालूमात मौजूद हैं।
ओके, हर चीज़ से।
ये किताब कई जिल्दों पर मुश्तमिल है जो कि हज़ारों बरसों के अंदर लिखी गई। यहूदियों का ख्याल है कि अल्लाह ने तौरात हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को दी तो मूसा अलैहिस्सलाम ने हारून अलैहिस्सलाम को और उन्होंने अपनी कौम के बड़ों को यानी जैशवा को, जिन्हें इस्लाम में हज़रत यूशा बिन नून कहते हैं। इनके बाद ये बाकी पैगम्बरों को पहुंची। यहूदियों के अकीदा के मुताबिक एक तौरात वो है जो कि अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम के हाथों में थमाई और दूसरी वो है जो कि लिखी हुई नहीं बल्कि अल्लाह की तरफ से मूसा अलैहिस्सलाम को ज़बानी भेजी गई थी, जो कि हारून अलैहिस्सलाम के ज़रिए बाकी अवाम तक पहुंची। और ये किताब है तलमूद। तलमूद का मतलब है उस्ताद यानी टीचर। इस किताब के अंदर यहूदी रबियों के मुताबिक इनकी हज़ारों साल की तारीख़ मौजूद है और वो तमाम बातें और तकलीफ़ें भी जो कि इस वक्त के अंदर इनके साथ पेश आई और इन अलग कौमों की भी जिन्होंने फ़लस्तीन के अंदर इनके घर पर हमला करने के बाद इनको तबाह कर दिया और इन्हें यहाँ से निकाल दिया। कई मुल्कों के कई ईसाई बादशाहों ने तलमूद को जलाने का हुक्म भी दिया और कई जगह पर यह जला भी दी गई।
यहूदियों के आलिम और इमाम को कहते हैं रब्बी। मुसलमानों और ईसाइयों में मुश्किल से 0.001 परसेंट लोगों ने तलमूद को पढ़ा होगा, इसलिए वो नहीं जानते कि तलमूद के अंदर दरअसल लिखा क्या है और यहूदियों को क्या सबक दिया गया है।
ओके,
एक यहूदी आलिम जो कि रोमानिया मुल्क से आए थे, उन्होंने अपनी किताब द हिस्ट्री ऑफ ज्यूज़ के अंदर लिखा कि किसी यहूदी ने किसी गैर यहूदी को अगर कत्ल कर दिया, इसे धोखा दे दिया, तो ये किसी यहूदी के लिए तो जायज़ है, लेकिन अगर किसी गैर यहूदी ने किसी यहूदी को कत्ल कर दिया तो ये बहुत बड़ा गुनाह है जिसकी कोई माफ़ी नहीं।
ये तो यार इंटरेस्टिंग चीज़ है।
क्योंकि इस किताब के मुताबिक यहूदी ये समझते हैं कि वही दुनिया के मालिक और अल्लाह के ख़ास बंदे हैं और बाकी इनके तमाम ग़ुलाम हैं जिनके साथ वो जैसा चाहे सलूक करें।
कि
जैसे जानवरों को इंसानों की खिदमत के लिए दुनिया के अंदर पैदा किया गया है, बिल्कुल इसी तरह से दुनिया के बाकी इंसानों को यहूदियों की खिदमत के लिए और ग़ुलामी के लिए पैदा किया गया है कि वो जैसा चाहें इन ग़ुलामों के साथ सलूक करें, चाहे तो इन्हें धोखा दें, इनकी इज़्ज़तें लूटें, इनके माल जायदाद पर कब्ज़ा करें या इनको कत्ल कर दें।
यहूदियों को ये मानना माना जाता है, यहूदी ये मानते हैं।
ये सब इन यहूदियों के लिए जायज़ है, इनके लिए कोई गुनाह नहीं। जो यहूदी आज इसराइल के अंदर जमा हो रहे हैं वो सब हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की नस्ल से नहीं है, यानी बनी इसराइल नहीं है, क्योंकि वो लिखते हैं कि इनकी अक्सरियत उसी बेदीन ग्रीक्स और रोमन्स की औलादें हैं जिन्होंने इस असल यहूदी कौम पर जुल्म किया था, क्योंकि इन्होंने यहूदियों की अक्सरियत को मारकर इनकी औरतों को रख लिया था। और शायद यही वजह है कि यहूदियों के मुताबिक यहूदी वो है जिसकी माँ या नानी या दादी या परदादी या परनानी यहूदी हो, क्योंकि दूसरी कौमों के अंदर बाप दादा को गिना जाता है, जबकि यहूदी कौम के अंदर इनकी औरतों को।
ओके,
आज इनके पास वो तौरात मौजूद नहीं है जो कि अल्लाह ने अपने नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर उतारी थी।
अच्छा, औरतों से कुनबे बनते हैं इनके अंदर, ये भी इंटरेस्टिंग है यार।
जो किताब आज इनके पास मौजूद है, इनमें से इन लोगों ने अपनी पसंद के मुताबिक रदल बदल करके बहुत कुछ बदल दिया है।
ये हिलते हुए क्यों पड़ते हैं ऐसे वो?
तारीख़ में ये लोग जिस भी मुल्क के अंदर जाकर बसे, इस मुल्क के लोगों ने इनकी मुनाफ़क़त, साज़िशी दिमागों और इनकी सफ़ाकियत को देखकर इन्हें बाहर निकाल दिया, क्योंकि ये हमेशा इनके मुल्क की मईशत से खेलते रहते और इन्हें साजिशों के ज़रिए कमज़ोर करने के अंदर लगे रहते। जर्मनी के नाजियों ने इन पर बहुत जुल्म किया, लाखों यहूदियों को कत्ल किया, जिसके लिए ये हमदर्दी के मुस्तहिक हैं। लेकिन इसकी बजाय कि ये बाकी दुनिया के इंसानों को इस तरह से ट्रीट ना करते, इस चीज़ से सबक सीखकर दुनिया के बाकी इंसानों के साथ रहम दिली के साथ पेश आते। इसका उलट जब इन्हें एक मुल्क इसराइल दिया गया तो वहाँ के मकामी लोगों पर इन लोगों ने वही जुल्म सितम शुरू कर दिया जो कि नाजियों ने इनके साथ किया था या बाकी यूरोपीय मुल्कों ने किया।
ये ऐसे हिलते क्यों है इतना, ये आप बताना मुझे।
दरअसल आज के फ़लस्तीनी ही पहले के असल यहूदी हैं जो कि बाद में इस्लाम कबूल करके मुसलमान हो गए थे। लेकिन आज कत्लो गारत करी इन सो कॉल्ड यहूदियों का अहम मशगला बन चुका है, क्योंकि बदकिस्मती से अहले अरब मुसलमानों के अंदर इतनी ताकत नहीं है कि वो फ़लस्तीनी मुसलमानों को इनके जुल्म से बचा सकें। यही वजह है कि फ़लस्तीनी आज अपनी लड़ाई अपने आप लड़ने पर मजबूर हैं। लेकिन यहूदियों में भी कुछ ऐसे यहूदी हैं जो कि इनके जुल्म को ख़ुद पसंद नहीं करते और खुलम खुला इसकी मुखालफत करते हैं और बिल्कुल आज भी कर रहे हैं। यूँ तो इसकी बहुत सारी मिसालें मौजूद हैं, मगर कुछ नोबल इनाम याफ्ता और आला तालीमी याफ्ता लोग जो कि हर सदी के अंदर इन लोगों को आईना दिखाते रहे, उनके नाम मेंशन करना बहुत ज़रूरी है, जो कि दरअसल ये लोग थे। मशहूर तारीख़ दान डायो कैसिस, पहली सदी के मशहूर लिखने वाले रोमन मार्कस सेसरियो, मशहूर ग्रीक हिस्टोरियन सेकुलस डायोड्रियस, सोलहवीं सदी के मशहूर मार्टिन लूथर, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के यहूदी प्रोफेसर गोल्डन स्मिथ, बीसवीं सदी के मशहूर ब्रिटिश ड्रामा निगार शाह जॉर्ज बर्नार्ड वगैरह। मगर अफसोस की बात यह है कि इन यहूदियों ने दूसरी कौमों को अपने मीडिया, पॉलिटिक्स और अपनी इकॉनमी के इदारों से जकड़ कर ऐसी पट्टी पढ़ाई है कि ये सब के सब इनके हमदर्द बन गए हैं। फ़लस्तीनियों पर और दूसरे अरबों पर इनके जुल्म सितम को देखकर यह नहीं कहा जा सकता कि ये वही नस्ल से ताल्लुक़ रखते हैं जिसे अल्लाह ने फ़िरौन के जुल्म सितम से निजात दिलाई और दरियाए नील का सीना चीर कर इनके लिए रास्ता बनाया था। ये लोग हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की नस्ल के तो बिल्कुल नहीं हो सकते। यहूदियों का यकीन है कि तौरात की तरह तलमूद भी आसमानी किताब है और बिल्कुल यही नहीं बल्कि एक गिरोह इनके अंदर ऐसा भी है जो कि इस किताब को तौरात से भी अफजल मानता है, क्योंकि ख़ुद तलमूद के अंदर लिखा है कि अगर कोई शख्स तौरात को हकारत की नज़र से देखता है तो इसके अंदर हर्ज की कोई बात नहीं, लेकिन तलमूद का अदब करना ज़रूरी है। ये एक ऐसी किताब है जो कि यहूदियों के वाक़यात और माजी में इनके साथ किए गए जुल्मों की दास्तान को बयान करती है, मगर ये कोई आम किताब नहीं बल्कि एक मुकम्मल पॉलिसी और मुनज़्ज़म मनसूबाबंदी है जो कि यहूदियों को ये बताती है कि दुनिया के बाकी इंसान कीड़े मकोड़े और जानवर हैं, इनको जानवरों की तरह और ग़ुलामों की तरह इस्तेमाल कैसे करना है। लेकिन असल में आसमानी वही से इस किताब का कोई ताल्लुक नहीं और ना ही ये कोई मजहबी किताब है जैसा कि यहूदी समझते हैं, बल्कि ये किताब एक ख़तरनाक सियासी दस्तावेज़ है जिसे यहूदी रबी कौंसल ने बड़ी अर्करेज़ी से तैयार किया था और यहूदी उलमा ने दुनिया के बाकी इंसानों से तारीख के अंदर अपने ऊपर किए गए जुल्मों का बदला लेने के लिए इसको तैयार किया था।
हम्म तो
इसीलिए अगर कोई यहूदी इसे किसी गैर यहूदी को पहुंचा दे तो इसकी सज़ा सिर्फ और सिर्फ मौत है। लेकिन अपने ही घर के लोगों ने कई बार इस जुल्म व वहशत पर जो कि इस किताब के अंदर बयान की गई है खामोशी को तोड़कर दुनिया के सामने इसकी शैतानी हकीकत को बयान किया। इस किताब में अल्लाह और इसके पैगम्बरों आदम अलैहिस्सलाम, बीबी हवा अलैहिस्सलाम और इनकी माँ हज़रत मरियम के मुतालिक इंतहाई नाज़ेबा अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं जो कि यहाँ पर बयान के काबिल ही नहीं हो सकते। इसके अलावा यहूदियों की खुद परस्ती और इंसानियत मुखालिफ यहूदी अकायद जो कि आज भी इनके मजहबी अकायद के तौर पर इनको पढ़ाए जाते हैं वो क्या हैं, ये बताने के लिए इस किताब के चंद जुमले मैं नकल कर रहा हूँ, क्योंकि तलमूद के अंदर लिखा है कि खुदा का दिन बारह घंटों पर मुश्तमिल है कि शुरू के तीन घंटों के अंदर खुदा तौरात का मुताला करता है और इसके बाद तीन घंटे दुनिया और आसमान के अंदर अपना हुक्म जारी करने के अंदर गुजार देता है और इसके बाद तीन घंटे वो दुनिया को रोज़ी देता है और अपने आखिरी तीन घंटे समंदरी होत जो कि मछलियों की बादशाह है इसके साथ खेल कूद के अंदर मसरूफ़ रहता है। अस्तगफिरुल्लाह। और इसके बाद लिखा है कि जब खुदा ने हैकल सुलेमानी को बर्बाद करने का हुक्म दिया तो वो गलती पर था और अपनी गलती का एतराफ़ करते हुए वो रो पड़ा और कहने लगा कि वाय हो मुझ पर कि मैंने अपने घर को बर्बाद करने का खुद ही हुक्म दिया, इस हैकल को जलवा दिया और अपने फ़र्जंदों को यानी यहूदी कौम को तबाह कर दिया। खुदा यहूदी कौम को इस हालत के अंदर मुब्तला करने की वजह से बहुत ज़्यादा शर्मिंदा है और हर रोज़ अपने चेहरे पर थप्पड़ मारता है और गिरियाँ जारी करता है। कभी कभी इसकी आंखों से आंसू के दो कतरे समंदर के अंदर गिर जाते हैं और इतनी ज़्यादा ज़ोरदार आवाज़ होती है कि सारी दुनिया इसके गिरिया की आवाज़ को सुनती है और समंदर कांप कर बेचैन हो जाता है और ज़मीन लरज़ उठती है।
खुदा करता है ऐसा? ये कुछ बात समझ में नहीं आई मेरे।
यानी खुदावंद आलम को भी एक कम अकल पागल इंसान की तरह बेवकूफ़ हरकतें करने वाला, गुस्से वाला और नाउज़ुबिल्लाह झूठा कहा गया है। मुआज़ अल्लाह।
और definitely if you are watch it carefully, अगर आपने ये बहुत ज़्यादा केयरफुली से देखा है तो आप लोगों को समझ में आएगा कि इनके अंदर जो चीज़ें, कुछ चीज़ें ऐसी लिखी हुई है कि तल्मूद की इज्जत करना ज़रूरी है और जो दूसरी किताब है इनकी वो वाली। लेकिन एक चीज़ है इसके अंदर, जैसे कि वो हिलते हुए किताब बुक पढ़ रहे थे, वो आप लोग कमेंट करके हमें बताना कि वो हिलते क्यों हैं इतना।
किताब पढ़ते थे।
और यहूदियों के बारे में इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें और भी ज़्यादा लिखी हुई है, जैसे कि इतने देखिए यहूदी, एक चीज़ तो आपको मानना पड़ेगा कि जो भी नोबेल प्राइज़ वाले लोग हैं, ज़्यादातर दस में से सात लोगों को इजराइल से ही मिलते हैं नोबेल प्राइज़।
क्या मतलब है उसका?
मतलब उनके दिमाग बहुत हाई है, उनकी सिक्योरिटी, उनकी उनकी जो एजुकेशन सिस्टम है, जो डिफेंस सिस्टम है, वो आप लोगों ने देखा होगा बहुत ज़्यादा स्पेशल है। तभी ज़्यादातर देशों देश उनसे लड़ना पसंद नहीं करते हैं, क्योंकि वो डिफेंस और सिक्योरिटीज़ में बहुत हाई लेवल के चीज़ है।
वीडियो अच्छी थी बहुत ज़्यादा।
तो वीडियो अच्छी थी वाकई में। और जैसे कि ये पार्ट वन है तो इसका पार्ट टू में हमें और भी काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा।
जैसे कि Hasi TV की वीडियो बहुत अच्छी होती है। पार्ट टू भी comment करना फ्रेंड्स,
आप लोग कमेंट करना, हम करेंगे उसके ऊपर भी, पार्ट टू पे भी।
हम्म लेके आएंगे। हम्म
तो हमें वीडियो अच्छी लगी लाइक करना, comment करना, share करना,
share करना, जाने से पहले subscribe करना।
share करना।
subscribe जरूर करना। Thank you for watching this video. मिलता है आपसे इस तरह की नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए tata, bye bye and take care.
नेक्स्ट वीडियो में tata bye, take care friends.